Namaskaar Dosto, मैं हूं संदीप और आप देख रहे हैं आपका खुद का चैनल INDIAN BIKE। दोस्तों वीडियो के आखिर में आप डिस्क्रिप्शन को ज़रूर पढ़ो, वहां पर आपको सारा डिटेल्स मिल जाएगा।
KTM Adventure 250 एकदम नया ऑप्शन आपके लिए 390 सीसी के बाद, तो इससे हो सकता है कुछ माइलेज आपको ज़्यादा मिल जाए और साथ ही इसमें पावर तो है ही दोस्तों। आइए दोस्तों आप जान लीजिए इस वीडियो में इस बाइक के बारे में डिटेल में। मैं ये वीडियो कवर कर रहा हूँ बहरमपुर एस एस बाजाज शोरूम में। इस नंबर पे आप कॉल करो और आपके लिए खरीद सकते हो ये KTM के तरफ से कोई भी बाइक, हस्कवर्ना की कोई भी बाइक या फिर बजाज की तरफ से कोई भी बाइक, इसी नंबर पे कॉल करके आप इसे खरीद सकते हो। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में सब कुछ कह दूंगा इस बाइक के बारे में। अभी आप इतना जान लो कि इसमें जो टैंक कैपेसिटी है दोस्तों 14.5 लीटर टैंक कैपेसिटी है इस बाइक में, और इससे आपको माइलेज मिल जाएगा मोर देन 400 किलोमीटर जब आप इसमें फुल टैंक पेट्रोल डाल लोगे तब। दोस्तों इस बाइक की सीट हाइट है 855 mm और इसकी जो ड्राई वेट है 156 केजी और ग्राउंड क्लियरेंस इस बाइक की है दोस्तों 200 mm। और दोस्तों इस बाइक की जो एक शोरूम प्राइस है in my district Baharampur Murshidabad two lakh forty nine thousand six hundred rupees now. तो दोस्तों इस बाइक की जो ऑन रोड प्राइस होगा लगभग 3 लाख के ऊपर होगा। मैं आपको एक आइडिया दे रहा हूँ, हो सकता है आप इससे जान सको कि कितना पैसा आपका लगेगा इसे खरीदने के लिए। आपके डिस्ट्रिक्ट में हो सकते कम में भी आपको मिले, लेकिन एक्चुअल प्राइस में आपको नहीं कह सकता। एक शोरूम प्राइस है इस बाइक की two lakh forty nine thousand six hundred rupees. Description में जाने वाले फ़ोन नंबर पे आप ज़रूर कॉल करो और इस वीडियो में आपको सारा डिटेल्स मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पर ये जो विंडशील्ड है दोस्तों ये तो स्टॉक है, लेकिन अगर आप चाहो तो अलग से आप इसे खरीद भी सकते हो। इसके वेबसाइट में सब कुछ आपको मिल जाएगा। दोस्तों बाइक की ये जो मीटर कंसोल है सब कुछ डिटेल्स आपको यहाँ पर ही मिलेगा। फुल्ली डिजिटल मीटर कंसोल आपको यहाँ पर मिलता है, जिसमें आपको ट्रिप ऑन ट्रिप भी मिलेगा, गियर पोजीशन मिलेगा, और जो भी सिग्नल आप यहाँ पर देख रहे हो सब कुछ आपको यहाँ पर ही मिलेगा। जैसे कि एबीएस है, जो भी रहता है आपके मॉडर्न दिनों में सब कुछ इसी डिस्प्ले में आपको देखने को मिल जाएगा। साथ ही देखिए यहाँ पर स्विच में भी रोशनी है, जिसमें लो लाइट्स जब होगा सूरज डूबने के बाद तो आप इसे आसानी से देख सकते हो। साथ ही यहाँ पर पोजीशन एलईडी फ्रंट लैंप और बैक लैंप है दोनों तरफ, और चारों के चारों साइड इंडिकेटर्स फुल्ली एलईडी है दोस्तों। और इसकी जो रोशनी है बहुत ही अच्छा खासा रोशनी आपको मिल जाएगा। साथ ही ये जो बैकलाइट है देखिए यहाँ पर भी दो पोजीशन एलईडी बल्ब है, देखिए जो लाइट, और यहाँ पर जो ब्रेक लैंप है दोस्तों, जब आप ब्रेक पे पैर रखोगे तो वो लाइट ऑन हो जाएगा, वो भी फुल्ली एलईडी बैकलाइट आपको मिलता है इस बाइक में। दोस्तों इस बाइक की जो फ्रंट सस्पेंशन में इसमें आपको मिलता है W P apex upside down सस्पेंशन। और इसकी जो मोटाई है दोस्तों 43 mm ये सस्पेंशन मोटा है। साथ ही इसकी जो ट्रैवल है दोस्तों 170 mm ट्रैवल आपको इस फ्रंट सस्पेंशन में मिलता है। और इसी से आप किसी भी तरह का ऑफ रोड में अच्छी तरीके से इस बाइक की परफॉर्मेंस निकाल सकते हो। साथ ही यहाँ पर फ्रंट साइड में आपको ब्राइबी की तरफ से ब्रेक सिस्टम मिलता है दोस्तों, जिसमें आपको मिलता है 320 mm four piston radial fixed caliper with ABS। इसमें जो डिस है दोस्तों ये 320 mm फ्रंट डिस है, काफ़ी मोटा है और काफ़ी बिग साइज है इस डिस की दोस्तों। और दोनों तरफ ही आपको ABS मिलता है इस बाइक में। साथ ही यहाँ पर देखिए आपको फुल्ली ब्लैक एलॉय व्हील मिलता है और जिसके ऊपर आपको टायर सेक्शन में मिलता है hundred by ten nineteen inch M R F Metro F M two tubeless tyre. और दोस्तों ये all weather all road condition tyre से इससे आप अच्छा खासा राइडिंग एक्सपीरियंस आप आपकी तरफ से राइडिंग में कर सकते हो। मुझे उम्मीद है ये बाइक आपको किसी भी रोड कंडीशन में मायूस नहीं करेगा। दोस्तों बाइक की रियर सस्पेंशन में आपको यहाँ पर मिलता है W P Apex monoshock adjustable rear suspension, जिसे यहाँ पर व्हाइट कलर में रखा गया है। और साथ ही इसकी जो ट्रैवल है दोस्तों 177 mm ट्रैवल इसमें आपको मिलता है। और दोस्तों यहाँ पर रियर साइड में आपको जो डिस यहाँ पर मिलता है 230 mm डायर डिस आपको रियर साइड में मिलता है। और इसमें ब्रेकिंग सिस्टम ब्राइबी की तरफ से आपको मिलता है दोस्तों, single piston floating caliper system इसमें है। साथ ही डुअल चैनल एबीएस सिस्टम आपको इस बाइक में मिलता है दोस्तों। साथ ही फुल्ली ब्लैक एलॉय व्हील आपको इस बाइक में रियर साइड में भी मिलता है। बहुत ही अच्छा मटेरियल इसमें इस्तेमाल हुआ है। और इसमें टायर सेक्शन में आपको यहाँ पर मिलता है hundred thirty by eighty seventeen inch M R F Metro F M two tubeless tyre. तो दोनों तरफ ही दोस्तों पीछे की ओर है 17 इंच और फ्रंट साइड में आपको मिलता है 19 इंच व्हील्स बेस। दोस्तों इस बाइक में आपको फ्रंट साइड में इंजन के ऊपर यहाँ पर मिलता है एक बिग साइज रेडिएटर, थोड़ा कार्वी है ये रेडिएटर जिससे हवा चारों ओर से अंदर की तरफ यहाँ पर आएगा। और देखिए यहाँ पर पीछे की तरफ दोनों साइड में दो फैन है, इसका काम है इसका हीट जो है इसे बाहर निकलना, मतलब कि क्विक कूल करना इसका काम है इंजन की ऑयल को। और ये दोस्तों इसका जो परफॉर्मेंस है बहुत ही अच्छा खासा है, हीटिंग इशू हो सकता है लेकिन उतना ज़्यादा नहीं होगा। मुझे उम्मीद है ये बाइक बहुत ही अच्छा खासा परफॉर्मेंस आपको दे देगा ऑन रोड पे। और इंजन में आपको यहाँ पर दोस्तों मिलता है single cylinder four stroke liquid cooled FI engine. और साथ ही दोस्तों डिस्प्लेसमेंट है इस, इस इंजन की 248.8 सीसी, मैक्सिमम पावर 22 किलोवाट और मैक्सिमम टॉर्क है इसमें 24 न्यूटन मीटर, बोर 72 mm, स्ट्रोक 61.1 mm। और इसमें आपको गियर बॉक्स मिलता है दोस्तों 6 स्पीड गियर बॉक्स। दोस्तों इस इंजन से आपको माइलेज मिल जाएगा 35 किलोमीटर पर लीटर, ऐसा कंपनी का दावा है। और यहाँ पर देखिए कूलेंट है इंस्टॉल, तो ये वो डिब्बा है दोस्तों, यहाँ पर कूलेंट इंस्टॉल है। देखिए इंजन में यहाँ पर इसे रखा गया है।
और इस बाइक में नीचे की तरफ आपको यहाँ पर राइडर फुटरेस्ट में रबर मिलता है दोस्तों, और नीचे एल्युमिनियम गार्ड है जिससे आपके पैर में कुछ ना हो कभी भी। क्विक गियर शिफ्टर है दोस्तों, फुल्ली मेटल है ये हिस्सा। और साथ ही दोस्तों इस बाइक में आपको एक फाइबर मेड एंकल गार्ड मिलता है। हाँ दोस्तों, अगर आप चाहो तो आप इसे मेटल में कन्वर्ट कर सकते हो, लेकिन आपको अलग से खरीदना होगा। साथ ही दोस्तों इस बाइक में आपको सिंगल स्टैंड मिलता है, डबल स्टैंड अवेलेबल नहीं है इस मॉडल में। और दोस्तों राइट साइड में भी सेम यहाँ पर देखिए राइडर फुटरेस्ट में यहाँ पर भी रबर है और नीचे आपको एल्युमिनियम मिलता है जो बहुत ही स्ट्रॉन्ग एक मेटल है, जिससे आपके पैरों में किसी भी रोड कंडीशन में कभी भी चोट ना आए। साथ ही इस तरफ भी देखिए वही सेम फाइबर मेड एक एंकल गार्ड है यहाँ पर देखिए, और यहाँ पर आपको मिलता है एक फुल्ली मेटल फुट ब्रेक। दोस्तों इस मॉडल के साथ आपको ये साइलेंसर मिलता है, लेकिन आप अगर चाहो तो आप बहुत ही हाई क्वालिटी हाई प्राइस, मतलब कि 1 लाख से भी ऊपर की प्राइस की आप इसमें साइलेंसर लगवा सकते हो, लेकिन इसे अलग से आपको परचेस करना होगा। दोस्तों इस बाइक के साथ आपको यहाँ पर मिलता है 520 एक्स रिंग चेन। हो सकता है दोस्तों मॉडल नंबर हो जो मुझे मिला 520, और इसे आप हमेशा लूब और क्लीन रखो, इससे इसका जो लॉन्जिविटी है वो बढ़ेगा दोस्तों। साथ ही यहाँ पर आपको मिलता है चेन के ऊपर एक फाइबर मेड चेन कवर, और इसके ऊपर देखिए दोस्तों लिखा गया है टायर प्रेशर। आप इसी टायर प्रेशर को हमेशा मेंटेन कीजिए, इससे बाइक की परफॉर्मेंस, माइलेज और रोड ग्रिप आपको हमेशा टॉप क्लास मिलेगा। साथ ही यहाँ पर आपको फ्रंट साइड में नीचे की ओर मिलता है देखिए एक मड गार्ड, जिससे रियर सस्पेंशन गंदा ना हो। और साथ ही इस बाइक में आपको मिलता है एक हेवी बिल्ड साड़ी गार्ड, देखिए यहाँ पर लगाया गया है। तो भारत में अगर कोई भी बाइक बिकेगा तो इसे तो इंस्टॉल करना ही है हर एक कंपनी को, इसी के लिए आपको मिलता है। दोस्तों इस बाइक में आपको यहाँ पर हैंडल रॉड में मिलता है fully steel rod handle bar, ये एल्युमिनियम नहीं है दोस्तों, बहुत ही हाई क्वालिटी है। साथ ही यहाँ पर आपको मिलता है fully metal handle in bar weight, और आपको यहाँ पर मिलता है एक नकल गार्ड। साथ ही यहाँ पर ये ग्रिप बहुत ही सॉफ्ट है दोस्तों, साथ ही क्लच भी बहुत ही सॉफ्ट है। साथ ही एक pass by switch, high beam low beam switch, side indicator switch, और नीचे आपको मिलता है एक हॉर्न स्विच। बाइक की राइट साइड में लाल कलर में आपको यहाँ पर मिलता है engine kill switch on switch. दोस्तों सब्सक्राइब बटन भी लाल है, इसी तरह दबा के सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। साथ ही नीचे सेल्फ स्टार्ट सिस्टम मिलता है, fully metal handle end bar weight के साथ आपको एक क्विक रेस्पॉन्स थ्रॉटल ग्रिप मिलता है। साथ ही front hand operated ABS brake भी बहुत ही नरम है दोस्तों। दोस्तों इंजन के पास इस बाइक में आपको दोनों तरफ ही मिलता है एक क्रैश गार्ड। साथ ही यहाँ पर देखिए फाइबर से लिखा गया है KTM, और यहाँ पर देखिए कुछ स्ट्रक्चर है जिसके ऊपर एडवेंचर लिखा गया है। अगर आप चाहो तो ऑफिशियली और भी कुछ एक्स्ट्रा पार्ट्स से आप खरीद के इसमें इंस्टॉल कर सकते हो, इसके लिए आपको शोरूम में पूछना पड़ेगा। साथ ही यहाँ पर देखिए आपको एक हैंडल ग्रैब रेल यहाँ पर आपको रियर साइड में मिलता है और इस तरफ भी सेम स्ट्रक्चर है, मतलब कि सेम है दोनों तरफ ही। ब्लैक कलर के ऊपर आपको इस बाइक में ऑरेंज स्टिकर मिलता है जो दोनों कलर में अवेलेबल है, एक तो ब्लैक कलर और एक ऑरेंज कलर। दोस्तों आइए आप सीट के बारे में बात करते हैं। देखिए टैंक के पास आके ये सीट खत्म होता है, मतलब कि बहुत ही नैरो है सामने की ओर, जिससे आप इसमें बैठ के बहुत लॉन्ग ड्राइव कर सकते हो आसानी से, ताकि राइडर को कोई भी प्रॉब्लम ना हो। इस हिसाब से इसके डिज़ाइन रखा गया है। ग्राउंड क्लियरेंस है दोस्तों बाइक की 200 mm और सीट हाइट है 855 mm। लॉन्ग डिस्टेंस के लिए सीट ठीक है, लेकिन सॉफ्ट थोड़ा कम है। दोस्तों यहाँ पर देखिए पिलियन फुटरेस्ट में भी आपको यहाँ पर रबर मिलता है दोनों तरफ, और ये जो एंकल गार्ड है इसमें भी फाइबर मिलता है दोस्तों। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये छोटा सा अपडेट पसंद आया है। एस एस बाजाज शोरूम में आप ज़रूर कांटेक्ट करो इस बाइक को ख़रीदने के लिए। साथ ही जाते जाते इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और एक लाइक ज़रूर करो दोस्तों इस वीडियो को। और दोस्तों अगर हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जुड़ जाइए मेरे साथ। तो दोस्तों हम मिलते हैं अगले अपडेट के साथ। Thank you.